तो हलो एब्रियान वेलकम इन्टो माई न्यू व्लॉग तो कैसे हैं आप सब लोग आप सब लोग अच्छे होंगे तो आज के ब्लॉग में लोग बात करने वाले एक इस्पेसिल चीज़ की तो चलिए मैं दिखा दो वह इस्पेसिल चीज़ का है तो वह ये जिम वाले तो आप इस व्यूडियो में एंड तर बने रही है तो देखिए हमें पावर डिफ्टिंग बेल्ट या नहीं बानना चाहिए तो वह सबसे क्ले बात आती है कि यह हमें तब बानना चाहिए जब हम हमारी एक्सराइज उसको हेवी से हेवी हम जा रहे हैं और हमें कोई भी हम जब बेल्ट उठा रहे है तो इसमें जब अगर हमारी कमर पे इसका कोई एफेक्ट आ रहा है यानि कमर पे कोई लोड आ रहा है तो उस तक हमें यह पावर डिफ्टिंग बानने के जूरत पढ़ती है लेकिन आजकल कई बच्चे हैं जिनने में देखता हूं जिम में जाते हैं पहले बेल्ट बादेंगे फिर अपने पूरी एक्ससाइज यह वो लगा रहे हैं तो यह देखे बिल्कुल गलत है पूरे टाव इसको लगाई वह भूंते रहते हैं इससे देखो कोई फाइदा नहीं है ठीक है इसका आपको नुकसान जुरू मिल सकते हैं नुकसान यह कि आप कभी भी अगर बिना बेल्ट के अगर आपको कुछ लाइट भी उठाना पड़ा तो वह आपकी इंजरी के कारण हो सकता है थुरण हो सकता है उसमन आपकी कमार मेए इस denk कहीं आपके इंजरी वगएरा इस बड़ फाइटर को तभी लगएए जब आप लगए के सािन अगे सेट में जब लगएए, इस में सेट में हेवी जा रहे हैं अब दूसरी बात आती है देखिए हमें कौन-कौन से exercise में इस belt की जुरत होती है तो देखें सबसे पहले exercise है Scots, Second exercise हमाई deadlift या sumo lift और Third exercise है हमाई military press या आप heavy अगर dumbbell press लगाते हैं तो उसमें और Fourth exercise आपकी जाती है chest press यह exercise है जिनमें आप अगर heavy जाते हैं जहां पर आपको बैट क्या आप सकता होती है तो यह आज का वीडियो था basic जो beginners हैं उनके लिए क्योंकि ऐसी goal है जो beginners वादिरा कर देते हैं क्योंकि advanced level के बंदोगों तो इन सब चीज़ों का knowledge होता है तो छोटे भाई हो आप अपना ध्यान रखिए इस तरीके की दरतियां मत कीजिए और मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई चैनल को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राब करें थेंक्यू पर वाचिए